हेलो वेलकम फ्रेंड्स गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं new education policy आने की वजह से जो यूपी बोर्ड का जो रिजल्ट होगा उसमें क्या चेंजेस होंगे। गाइस इस वीडियो का पूरा देखिए, इस वीडियो में आपको प्रॉपर जानकारी मिलने वाली है। गाइस सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि शासन को मंजूरी के लिए प्रस्ताव क्या है भेजा गया है, बट अभी तक शासन ने पूरी तरीके से मंजूरी नहीं दी है। गाइस क्या प्रस्ताव भेजा गया है ये समझिए और क्या-क्या बदलाव आपके हो सकते हैं ये समझिए। गाइस सबसे पहले बात की गई है कि 360 डिग्री असेसमेंट किया जाएगा। देखिए 360 डिग्री असेसमेंट का मतलब होता है चारों तरफ से देखा जाएगा कि भाई स्टूडेंट की क्या कंडीशन है, स्टूडेंट ने क्या किया है अपने एकेडमिक ईयर में। गाइस पूरी तरीके से ये चीज़ देखी जाएंगी। अब गाइस जो आपका रिजल्ट बनाया जाएगा वो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का पूरा रिजल्ट बनाया जाएगा। मतलब सिक्स में आपने क्या किया, सेवेंथ में क्या किया, एट्थ में क्या किया, नाइन्थ में क्या किया, टेंथ में क्या किया, इलेवेंथ में क्या किया, ट्वेल्थ में क्या किया, मतलब चारों तरफ से जो भी आपने किया पूरा सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का सब कुछ डिटेल क्या है उसमें डाल दी जाएगी। और गाइस ऐसा करने से जो बच्चे होंगे उनके अंदर कहीं ना कहीं ये बात आएगी भाई अगर अच्छा नहीं किया तो रिजल्ट में वही चीज़ें क्या मेंशन हो जाएंगी। और गाइस new education policy के तहत ये सब इम्प्लीमेंट क्या है किया जाना है। गाइस शासन को प्रस्ताव भेजा गया है, अभी शासन की अंतिम मोहर लगना क्या है बाकी है, और शासन जैसे अंतिम मोहर लगाएगा तो फिर ये सब कुछ चीज़ें क्या इम्प्लीमेंट हो जाएंगी और आसानी से लागू हो जाएंगी। अब गाइस इसमें जो आपके जो नंबर्स वगैरह दिए जाएंगे वो देखिए किस बेसिस पे दिए जाएंगे। गाइस एक तो होता है कि आप एग्ज़ाम देते हैं, मतलब जैसे आप क्या है रिटन एग्जाम वगैरह देते हैं और उसके बेसिस पर आपको क्या मार्क्स वगैरह दिए जाते हैं। ये अभी तक क्या है होता है यूपी बोर्ड में। बट अब क्या किया जाएगा, एकेडमिक में जो आप परफॉर्म कर रहे हो, जैसे सपोज करिए जो आप रिटर्न दे रहे हो उसके तो मार्क्स आपके देखे जाएंगे, उसके अलावा जो आपका बिहेवियर है, जो आपके व्यक्तित्व के मार्क हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। जैसे सपोज करिए आपका हंड्रेड का पेपर है, अब हंड्रेड के पेपर में से देखिए क्या हो सकता है, एट्टी का आपका रिटर्न लिया जा सकता है और जो ट्वेंटी मार्क्स होते हैं वो आपके स्कूल की तरफ से आपको प्रोवाइड क्या किए जा सकते हैं। फिर जैसी आपकी स्कूल में परफॉर्मेंस वगैरह होगी, जैसा आपका व्यक्तित्व होगा, उस तरीके से आपको नंबर्स वगैरह के दिए जाएंगे। तो गाइस ये चीज़ें आपकी new education policy के तहत की जाएंगी। और गाइस जैसा आपको पता होगा कि नई शिक्षा नीति ये जो आपकी लाई गई है, इसका सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि छात्रों का हित हो, छात्र अपने आप में अवेयर बने और छात्रों का जो असेसमेंट है वो प्रॉपर तरीके से हो। गाइस यदि आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और गाइस ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल दबा दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।